हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप पहुंच चुके हैं अपने favourite channel Beats For Biology पे। इंडिया की इस बेस्ट क्रैश कोर्स में आज बात करेंगे हम क्लास ट्वेल्थ की तीसरी चैप्टर Human Reproduction की। लेक्चर नंबर वन है ये, Male Reproductive system, NCERT से करेंगे। और ये आज ये थियरी सेशन है, इसका जो प्रैक्टिस सेशन का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, बिल्कुल फ्री 75 क्वेश्चंस लाइव करेंगे हम लोग। अगर तुम रोज चार घंटे देने को तैयार हो तो मैं तुम्हें 360 देने को तैयार हूं। रोज अपने चार घंटे अगर डेडिकेटेड स्टडी किया तुमने तो 360 बाई 360, क्योंकि हम 20,000 से ज्यादा क्वेश्चंस एनसीईआरटी की करने वाले हैं। ऑलरेडी हम हजारों क्वेश्चंस कर चुके हैं Unacademy के स्पेशल क्लास में, बिल्कुल फ्री। मेरे बारे में कुछ है, ओके। इसके बाद टेलीग्राम लिंक है, ये Telegram Channel का लिंक, इसको ज्वाइन करोगे तो मेरे टेलीग्राम पे पहुंच जाओगे। Beats For Biology टेलीग्राम होनी चाहिए और टेलीग्राम में Beats For Biology होना चाहिए। ये हंड्रेड डेज का बायोलॉजी का क्रैश कोर्स है जो फोर्टीन्थ दिसंबर को स्टार्ट हुआ और थर्टी फर्स्ट मार्च तक चलता रहेगा। हंड्रेड डेज में ही हम कंप्लीट बायोलॉजी को कवर करेंगे विद मोर देन 20,000 एनसीईआरटी एमसीक्यूज। रोज शाम चार बजे और रोज रात नौ बजे Unacademy के स्पेशल क्लासेस में ये सेशन होती हैं जिसमें खूब सारे एमसीक्यूज हम प्रैक्टिस करते हैं। वहां पे जब जाओगे तुम तो वहां पे जितने भी मेरे सेशंस हैं उनको अनलॉक करने के लिए तुमसे एक कोड पूछा जाएगा, वो कोड यूज करोगे तुम KUMARLIVE, तो वहां पे तुम फ्री में पहुंच जाओगे KUMARLIVE कोड को अप्लाई करने के बाद। Unacademy Plus जो इंडिया का एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, Unacademy का पेड प्लेटफॉर्म, जो बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। फीचर्स क्या-क्या मिलते हैं? फीचर्स बहुत कुछ है। Unlimited Access मिलता है तुम्हें कोर्स का, बैच कोर्सेज होते हैं, तुम टीचर स्विच कर सकते हो, ये सब फायदे तुम्हारे पास यहां पे हैं। टेस्ट सीरीज है, स्टडी मटेरियल है, मेंटरशिप में तुम रहोगे, बहुत सारे फायदे मिलते हैं। तो तुम मुझे Unacademy पे फॉलो कर सकते हो, वहां पे सारे तुम्हें लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे। Unacademy पे आज से नया बैच स्टार्ट हो रहा है, आज से नया बैच स्टार्ट हो रहा है जिसका नाम है पहल बैच। और Unacademy में मैं कई सारे स्पेशल क्लासेस लेता हूं। Unacademy का जो SUBSCRIPTION प्लान है वो दो तरह का प्लान है, एक प्लस का प्लेटफॉर्म है और एक आइकनिक का प्लेटफॉर्म है। प्लस के फीचर्स हैं ये और ये आइकनिक के फीचर्स हैं। आइकनिक में ये सब प्रॉपर्टीज और सारे हैं। आइकनिक SUBSCRIPTION में तुम्हें एक पर्सनल कोच मिलता है, स्टडी प्लानर, एक्सपर्ट्स के गाइडलाइंस और टेस्ट एनालिसिस भी होती है। तुम दोनों में से कोई एनरोल कर सकते हो। SUBSCRIPTION लेने का यह स्टेप है और SUBSCRIPTION के ये प्राइस हैं, स्क्रीनशॉट तुम ले सकते हो। इस प्राइस में तुम्हें टेन परसेंट और डिस्काउंट हो जाएगा if you apply KUMARLIVE referral code. ये कोड यूज करने से इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट है। तो आज से बैचेस कई सारे स्टार्ट हो रहे हैं प्लस पे, तो तुम उसे ज्वाइन कर सकते हो।
ये चैप्टर है हमारा ह्यूमन रिप्रोडक्शन। प्लांट के रिप्रोडक्शन देख चुके हैं हम, दो चैप्टर ऑलरेडी इस क्रैश कोर्स में हम कवर कर चुके हैं, रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म और sexual reproduction in flowering plant. आज से हम करने वाले हैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन का ये चैप्टर, जिसमें टॉपिक्स ये सब कवर किए जाएंगे। सबसे पहली टॉपिक होगी Male Reproductive System के बारे में, जो आज कवर करेंगे हम। फिर उसके बाद फीमेल की रिप्रोडक्टिव सिस्टम को पढ़ेंगे। फिर देखेंगे हम कि गैमेट्स आखिर बनते कैसे हैं। गैमेटोजेनेसिस मिस मेल में होगा तो स्पर्मेटोजेनेसिस, फीमेल में होगा तो ऊजेनेसिस। आगे ये बहुत ही कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है, मेंस्ट्रुअल साइकिल, एलएच सर्ज कैसे हो रहा है, एफएसएच कैसे सिक्रीट हो रहा है, एस्ट्रोजन का लेवल, प्रोजेस्टेरोन का लेवल कब कैसा होता है। उसके बाद पढ़ेंगे फर्टिलाइजेशन और इंप्लांटेशन। फर्टिलाइजेशन मींस गैमेट्स का फ्यूजन, और उसके बाद देखेंगे इंप्लांटेशन, जब वो यूट्रस की दीवारों में कैसे जाकर धंसता है उसके बारे में। उसके बाद प्रेगनेंसी पढ़ेंगे, जो नाइन मंथ की प्रेगनेंसी चलती है उसके बारे में, और एम्ब्रियो का डेवलपमेंट उसके अंदर कैसे हो रहा है। और सबसे आखिरी टॉपिक होगा जिस दिन बच्चा इस दुनिया में बाहर आएगा, जिसे हम बोलते हैं पार्चुरेशन, डिलीवरी जिसे कहते हैं हम, और बाकी लैक्टेशन, जब मां ने बच्चों को दूध पिलाया, लैक्टेशन पीरियड। चैप्टर यहां से स्टार्ट होता है। ह्यूमंस की अगर बात करें तो क्या ह्यूमंस सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म है? सेक्सुअली कहने का मतलब जहां गैमेट्स का फ्यूजन हो रहा है, तो वो कौन से हो गए? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात हम करते हैं। हम लोग किसके प्रोडक्ट हैं? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के प्रोडक्ट हम कहे जाते हैं, जिसमें बाई पेरेंटल इन्वॉल्वमेंट होता है। विविपैरस है ना, हम अंडे से तो बाहर नहीं आते, हम इस दुनिया में डायरेक्ट यंग वंस के फॉर्म में ही बाहर आते हैं हम। दूसरी चीज, रिप्रोडक्टिव इवेंट्स जो ह्यूमंस में चलती हैं वो कौन-कौन सी इवेंट हैं और इसी सीक्वेंस में ये इवेंट्स चलती हैं, वो इवेंट्स कौन-कौन हैं देखते हैं। सबसे पहला है गैमेटोजेनेसिस। ठीक है, गैमेट्स का बनना हो गया, गैमेट्स बन गए, मेल में स्पर्म बन गया, फीमेल में ओवम बन गया। अब ये जो स्पर्म्स हैं कहां जाएंगे? फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट में जाएंगे। इस प्रोसेस को क्या बोला जाएगा? इंसेमिनेशन। अभी तक दो प्रोसेस हो चुके, एक गैमेटोजेनेसिस हो चुका और एक इंसेमिनेशन हो चुका। अब जब इंसेमिनेशन फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट में वेजाइना में इंसर्ट किया गया पेनिस, और इंसर्ट करने के बाद वहां पे इजेकुलेशन हो गया। जब हमने इंसेमिनेशन करा दिया फीमेल वेजाइनल ट्रैक्ट में, उसके बाद तो गैमेट्स का फ्यूजन ही होना है। क्या गैमेट्स के फ्यूजन को हम फर्टिलाइजेशन का नाम देते हैं? फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट बन जाएगा और जाइगोट आगे एक स्टेज में बनेगा जो इसी चैप्टर में पढ़ेंगे हम, जिसका नाम है ब्लास्टोसिस्ट।
ब्लास्टोसिस्ट वो स्टेज है जो जाकर यूट्रस की दीवारों के साथ जाकर चिपकने वाला है, उसके अंदर धंसने वाला है, उसको क्या बोलते हैं? ब्लास्टोसिस्ट। जब वो यूट्रस की दीवारों में धंसेगा हम उस प्रोसेस को बोलते हैं इम्प्लांटेशन। और सबसे आखिरी है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, जो 9 महीने तक बच्चे का डेवलपमेंट होगा, हम उसे नाम देते हैं गेस्टेशन का। ये सब में अलग है, हाथी में ये पीरियड अलग है, ह्यूमन में ये पीरियड अलग है, कैट में ये पीरियड अलग है, डॉग में ये पीरियड अलग है। तो हमने इनको क्या नाम दिया? गेस्टेशन पीरियड का नाम दिया है। और सबसे आखिरी में चीज क्या हो जाएगी? डिलीवरी हो जाएगी। एक बार फिर से बोलेंगे मेरे साथ, सबसे पहले गैमेटोजेनेसिस, उसके बाद जल्दी बोलो इंसेमिनेशन, उसके बाद फर्टिलाइजेशन, उसके बाद इंप्लांटेशन, इंप्लांटेशन के बाद गेस्टेशन, गेस्टेशन के बाद पार्चुरेशन, और पार्चुरेशन के बाद एक और अगर बोलना है तो हम लैक्टेशन बोल सकते हैं, मां अपने बच्चों को दूध पिलाएगी। यहां तक ये काम खत्म हो जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम प्यूबर्टी के बारे में हम लोग ऑलरेडी जान चुके हैं क्या क्या रिप्रोडक्टिव इवेंट्स मेल में चलते हैं, फीमेल में चलते हैं, वो वाकई तुम सारे अच्छे से जानते हो। इसके बाद कुछ रिमार्केबल डिफरेंसेस मिलते हैं मेल और फीमेल के रिप्रोडक्टिव जो बात चल रही है इवेंट्स में उसमें। अगर हम बात करें मेल के बारे में, मेल में स्पर्म जिंदगी भर बनती रहती है, लेकिन अगर फीमेल के बारे में बात करें, फीमेल में लगभग 45 से 50 सालों में लगभग ओवम जो है उसका फॉर्मेशन नहीं होता, क्योंकि ओवम जो है वो सारे लगभग खत्म हो जाते हैं, सारे कुछ डिजनरेट हो जाते हैं, फॉलिकुलर एट्रेशिया का कंडीशन होता है, कई सारे डिजनरेट हो जाते हैं और उसके बाद मेंस्ट्रुअल साइकिल भी बंद हो जाता है, तो कोई रोल वहां पे होता नहीं है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं Male Reproductive System से। आज हमें सिर्फ यही पढ़ना है, Male Reproductive System, और इसके 75 क्वेश्चंस करने हैं Unacademy के स्पेशल Class में, जिसका लिंक नीचे दे रखा है, एनरोल कर लेना जल्दी से। Male Reproductive System, पहली बात कि इसका लोकेशन कहां है। हमारे दो तरह के रीजन होते हैं, एक होता है पेक्टोरल रीजन, जो ये वाला रीजन है जिसको बोलते हैं पेक्टोरल रीजन। नीचे का जो रीजन है, नीचे के रीजन को बोलते हैं पेल्विक रीजन बोलते हैं। तो जो नीचे का रीजन है जहां पे हमारा Male Reproductive System प्रेजेंट है या फीमेल में फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम प्रेजेंट है, हम उसे बोलते हैं कौन सा रीजन? पेल्विस रीजन या पेल्विक रीजन इसको बोला जाता है। Male Reproductive System में क्या-क्या चीजें आती हैं? टेस्टिस आता है जो कि पेयर में होगा, दो टेस्टिस होते हैं हमारे पास। इसके अलावा कई सारे एसेसरी डक्ट हैं। डक्ट की बात बोली जा रही है तो वास डिफरेंस, वास इफरेंसिया, ये सब डक्ट्स होते हैं। बाकी ग्लैंड्स की बात करें तो प्रोस्टेट ग्लैंड है, सेमाइनल वेसिकल है, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड है, ये सब ग्लैंड होते हैं। और एक्सटर्नल जेनिटेलिया जिसे हम पेनिस का नाम देते हैं।
टेस्टिस की बात करें, टेस्टिस का लोकेशन कहां होता है? तो टेस्टिस का लोकेशन होता है एब्डोमिनल कैविटी के बाहर। जब बच्चे के अंदर ये होता है तो बच्चों में टेस्टिस अंदर ही होती हैं। जो नाइन मंथ में बेबी हैं, अगर कोई मेल बॉय है तो उसके अंदर में ही टेस्टिस होता है। जब वो इस दुनिया में आते हैं तो स्पर्म का प्रोडक्शन बाद में होना है, लेकिन टेस्टिस पहले ही नीचे डिसेंड कर जाता है। Outside abdominal cavity within a pouch. उस पाउच को क्या बोलते हैं जिसके अंदर में टेस्टिस होता है? स्क्रोटम कहते हैं। स्क्रोटम एब्डोमिनल कैविटी के बाहर है, तो बाहर होने से यह फायदा मिल रहा है यहां पे कि ये लो टेम्परेचर को मेंटेन कर पा रहा है। तो बात आती है बॉडी टेम्परेचर से कितना लो, तो बॉडी टेम्परेचर से लगभग दो से ढाई डिग्री सेल्सियस बॉडी टेम्परेचर से कम, लगभग पैंतीस डिग्री के आसपास स्पर्मेटोजेनेसिस होता है। इस स्पर्म का प्रोडक्शन लगभग पैंतीस डिग्री के आसपास होता है। ओके, नेक्स्ट आगे स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए कहने का मतलब फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म के लिए, फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म के लिए जरूरत होती है। आगे बात करें अडल्ट्स की बात, क्योंकि अडल्ट्स में ही पूरी तरह से शेप पता चल पाएगा। तो टेस्टिस का जो शेप होता है वो ओवल शेप का होता है, अंडेकार शेप का होता है वो। नेक्स्ट लेंथ की बात करें टेस्टिस की तो चार से पांच सेंटीमीटर होता है और विड्थ की बात करें तो दो से तीन सेंटीमीटर होता है। ये डेटा पूछे जाते हैं एग्जाम में। टेस्टिस की जो कवरिंग होती है तो वो डेंस कवरिंग होती है, बहुत ही अच्छे से कवर की गई होती है। वो सब में नहीं जाना हमें, ट्यूनिका एल्बुजीनिया में, ट्यूनिका वैस्कुलोसा में, वो सब में नहीं जाना, क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। यहां पे सबसे पहली बात, एक टेस्टिस जो बच्चे मिस कर जाते हैं, एक टेस्टिस में कितने कंपार्टमेंट हैं? टू फिफ्टी कंपार्टमेंट्स हैं। हर एक कंपार्टमेंट्स को क्या बोला जाता है? टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स। क्या बोलेंगे? टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स। तो बताओ दोनों टेस्टिस मिलाकर कितने हो गए टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स? फाइव हंड्रेड। अब यहां पर पहले इस स्ट्रक्चर को देखो, इस स्ट्रक्चर को देखो कैसे ये चीज हुआ है। सबसे पहले ये चीज यूरेटर जो किडनी से आ रही होगी, जो बात कर रहे हैं हम लोग यूरेटर के बारे में, जो यहां पे आ रही होगी और इसको यूरिन डालने का काम यहां पे कर रही होगी। यूरिनरी ब्लैडर में यूरिन भर जाता है, सिंपल सी बात। सेमिनल वेजाइकल वो ग्लैंड है जो स्पर्म का मेन कॉम्पोजिशन तैयार करती है, जो पत्ते जैसा लग रहा है, इसी को हम बोलते हैं सेमाइनल वेजाइकल। इसमें पीले कलर का ये जो चीज है वो यूरिन भरा है, जो कि यूरेथ्रा के रास्ते, ये वाला जो पार्ट है यूरेथ्रा है, ये जो पीला वाला पार्ट है ये यूरेथ्रा है, जिसके थ्रू यूरिन हमारा बाहर आ जाएगा। उसके बाद चलते हैं हम टेस्टिस में। टेस्टिस कौन से पाउच में है? जिस पाउच में है हम उस पाउच को स्क्रोटम कहते हैं। अंदर में टेस्टिस प्रेजेंट है। नेक्स्ट, यहां से जो निकला है स्पर्म, स्पर्म कौन लेकर आएगा? वास डिफरेंस लेकर यहां से स्पर्म चलता है और आगे जाकर ये मिल जाएगा। यहां पर इस ग्लैंड को प्रोस्टेट ग्लैंड का नाम दिया गया है, जो पूरी तरह से ट्रायंगुलर शेप का यहां लग रहा है। नेक्स्ट, पेनिस पता तो चल ही रहा है। पेनिस का जो कवर होता है जिसे हम फोरस्किन कहते हैं, उसके नीचे जो प्रेजेंट होता है ऊपर का टॉप पोर्शन, उसे हम ग्लांस पेनिस कहते हैं।
नेक्स्ट चलें हम लोग यहाँ पे, तो यहाँ पे इजैकुलेटरी डक्ट होता है जहां से इजैकुलेशन यहां से धीरे धीरे स्टार्ट होगा, और बाकी ये रेक्टम वाला पोर्शन है, यहां से जो फीकल मैटर है वो एनस के थ्रू बॉडी से बाहर आएगा। यहां पे बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड होते हैं, इनके नंबर हम देखेंगे कहां कितने होते हैं। ये डायग्रामेटिक सेक्शन है जो दिया गया है मेल पेल्विस का। पेल्विस मैंने बताया अभी, नीचे के रीजन को हम पेल्विस कहते हैं। एक और डायग्राम है, ये भी देखो जरा। यूरेटर जो किडनी से आ रहा है, जो यूरिन लेकर आ रहा है, हमने उसे क्या कह दिया, यूरेटर कह दिया, ठीक है। अब इसके बाद देखो यहां पे टेस्टिस है, ठीक है, एक टेस्टिस हो गया हमारे पास, इसमें टोटल टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स कितने होंगे, एक में 250, तो दोनों मिलाकर कितने हो जाएंगे 500। अब इसके बाद देखो रेटे टेस्टिस है जो यहां से निकला है, जो आगे की तरफ बढ़ रहा है, इसको हम बोलते हैं वासा इफ्रेंसिया। तो क्या मैं कह दूं रेटे टेस्टिस अभी बाहर नहीं निकला है, ये अंदर में ही प्रेजेंट है रेटे टेस्टिस। जो लीव कर रहा है टेस्टिस को, जो छोड़कर जा रहा है, क्या हम उसे वासा इफ्रेंसिया कह दें? बहुत सारे नंबर होते हैं। अब इसके बाद एक मोटी सी पाइप जो तुम्हें दिख रही है, इस मोटी सी पाइप को हम एपिडिडाइमिस कहते हैं। एक इधर भी टेस्टिस में होगा, एक उधर भी टेस्टिस में होगा, इसको ही जूम कर कर दिखाया गया है। आगे बात करें, वास डिफरेंस दो होते हैं, एक इधर है तो एक इधर भी होंगे। यूरेटर का भी नंबर दो होता है, एक इधर है तो एक इधर है। आ जाते हैं इधर, यूरिनरी ब्लैडर ये साफ दिख रहा है जिसमें यूरिन आ रहा है। सेमाइनल वेजाइकल, यहां पे ये दोनों जो दिख रहे हैं सेमाइनल वेजाइकल हैं जिनका नंबर दो होता है। प्रोस्टेट ग्लैंड ये अंदर पीछे से पूरा ये एक ही है, प्रोस्टेट ग्लैंड का नंबर एक होता है। बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड का नंबर जो है वो दो होता है। यूरेथ्रा साफ दिख रहा है। टेस्टिस की बात करें, समझ रहे हो, फोर स्किन ऊपर का स्किन है और ग्लांस पेनिस समझ रहे हो। डायग्राम की लेबलिंग हो जानी चाहिए इजी तरीके से, कुछ दिक्कत है ही नहीं। अब यहां से हम लोग बात करते हैं एक लॉब्यूल। अब लॉब्यूल याद करो कौन से लॉब्यूल की बात चल रही है, तो हम टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स की बात कर रहे हैं जिसका नंबर एक टेस्टिस में 250 हुआ करता था। एक लॉब्यूल की बात करें तो उसमें एक से लेकर तीन हाईली कॉइल्ड सेमिनिफेरस ट्यूबुल होता है। एक में अगर बात करें तो टोटल मौजूद कितने हैं, एक से लेकर तीन मौजूद हैं एक लॉब्यूल्स में। तो क्या मैं कह सकता हूं इनकी नंबर लगभग साढ़े सात सौ तक जा सकती है एक टेस्टिस में। सिंपल सी बात है, कैलकुलेशन बड़ा सिंपल सा है। ढाई सौ और एक लॉब्यूल में प्रेजेंट हैं तीन सेमिनिफेरस ट्यूबुल, तो total number of seminiferous tubule in a testis, तो कितना बोल सकते हैं हम लोग, 750। इसमें क्या बन रहा है, इसमें स्पर्म प्रोड्यूस हो रहा होता है। क्या मैं कह दूं टेस्टिस की वो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट जहां पे स्पर्म का प्रोडक्शन होता है, हम उसे ही सेमिनिफेरस ट्यूबुल का नाम देते हैं। जितने भी सेमिनिफेरस ट्यूबुल हैं उनमें लाइनिंग होती है देखने को, दो तरह की लाइनिंग होती है। मानकर चलो ये सेमिनिफेरस ट्यूबुल है तो इसमें दो तरह की लाइनिंग ऐसे ऐसे देखने को मिलेगी, ऐसे ऐसे देखने को मिलती है। हम इतना डिटेल में नहीं पढ़ना, दो लाइनिंग मिलेगी वहां पे।
जिन्हें क्या बोलते हैं, जिन्हें क्या बोला जाता है, male germ cells. Each seminiferous tubule is lined on its inside by two types of cells called male germ cells and Sertoli cells. क्या नाम बोलते हैं? Sertoli cell. ये जो पिलर जैसा है इसे सर्टोली सेल बोलते हैं, और बाकी ये सब सारे के सारे क्या हो गए, स्पर्मेटोगोनिया हो गए। ये सर्टोली, फिर यहाँ पे स्पर्मेटोगोनिया, ऐसे ऐसे चीजें होती हैं। तो बस दो नाम ये याद रखेंगे, टू टाइप्स ऑफ सेल्स होती हैं। मेल जर्म सेल्स को ही बोला जाता है, आगे गैमेटोजेनेसिस में काम आएगा ये, क्योंकि गैमेट्स का प्रोडक्शन इसी से होना है, स्पर्म का प्रोडक्शन। मेल जर्म सेल्स के बारे में कहें, जिसको स्पर्मेटोगोनिया बोला जा रहा है, ये मियोटिक डिवीजन में जाएगा, क्योंकि मियोसिस में जाएगा तभी तो वेरिएशन लाएगा, एक से चार बनने का काम करेंगे। Finally leading to sperm formation. और जो सर्टोली सेल है वो क्या देने का काम करेगा, न्यूट्रिशन। जो जर्म सेल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उनको न्यूट्रिशन देने का काम करता है। जो सेमिनिफेरस ट्यूबुल के बाहर का जो पोर्शन होता है हम उसे इंटरस्टिशियल स्पेस कहते हैं, जिसमें ब्लड वेसल्स भी देखने को मिलता है और इंटरस्टिशियल सेल्स भी देखने को मिलते हैं। इंटरस्टिशियल सेल्स को हम लेडिग सेल्स का नाम देते हैं। यहां पर यह चीज इंपॉर्टेंट है याद रखना कि ये आउटसाइड में प्रेजेंट होता है। सेमिनिफेरस ट्यूबुल के बाहर वाले रीजन जो होते हैं, जिन्हें हम इंटरस्टिशियल स्पेस बोलते हैं, उसमें छोटे-छोटे कई सारे ब्लड वेसल्स, नर्व्स वगैरह होते हैं, और उस जगह को वहां पे इंटरस्टिशियल सेल्स भी होते हैं। तो बस ये छोटी सी चीज ध्यान रखनी है। लेडिग सेल ये वही है जो आगे जाकर टेस्टोस्टेरॉन का फॉर्मेशन करेगी। Leydig cell synthesize and secrete testicular hormone, जिसे एंड्रोजेन कहते हैं, और इसी के अंदर के मेंबर को हम टेस्टोस्टेरॉन कहते हैं। यहां पे एक एनसीईआरटी की कॉम्प्लेक्स लाइन लिखी गई है कि other immunologically competent cells are also present. ये जो इम्यूनोलॉजिकली कॉम्पिटेंट बोला जा रहा है, ये फाइब्रोब्लास्ट सेल के बारे में बोला जा रहा है, जो कि स्पर्म को प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं पैथोजन से। ये बेनिफिट है यहां पे, इसका डायग्राम देख लिया हमने। अब यहां से क्वेश्चन बनता है, ये तुम्हारा स्पर्म का रूट है, स्पर्म की रूट, स्पर्म कैसे ट्रांसफर होता है? तो मैंने सिंपल वे में नीचे लिख रखा है, पहले नीचे से समझेंगे इसे। टेस्टिस के अंदर रेटे टेस्टिस है, जो अभी टेस्टिस के अंदर में मौजूद है। रेटे टेस्टिस के अंदर में स्पर्म बनता है। उसके पहले भी चलें तो सेमिनिफेरस ट्यूबुल के अंदर स्पर्म बनता है, रेटे टेस्टिस में आता है। वास इफ्रेंसिया जो टेस्टिस को छोड़ रहा है, टेस्टिस को छोड़ते समय सारे वास इफ्रेंसिया वहां पे होते हैं और बाकी एक आ जाते हैं पाइप में जिसको बोला जाता है एपिडिडाइमिस। उसके बाद वास डिफरेंशिया में मिल जाते हैं। इधर से अगर बात करें तो ये वास डिफरेंशिया में, और यहीं पे सेमिनल वेजाइकल होता है, इसका सिक्रेशन हो जाता है इसमें, तो ये वाला पार्ट है इजेकुलेटरी डक्ट, और वहीं पे यूरिनरी ब्लैडर होता है। दोनों का एक ही कॉमन पाथवे है जिसको यूरेथ्रा कहते हैं, और उसके बाद पेनिस, और पेनिस के बाद यूरेथ्रल मीटस से वहां पे यूरिन भी पास हो जाएगा और वहां पे सीमेन भी पास हो जाएगा। दोनों का कॉमन पाथवे है, लेकिन दोनों साइमल्टेनियसली कभी एक साथ नहीं आ सकते, स्पर्म और, अ, सीमेन और यूरिन। एनसीईआरटी की लाइनों को देखते हैं जरा।
मेल सेक्स एक्सेसरी डक्ट, क्या क्या आते हैं इस एक्सेसरी डक्ट में? रेटे टेस्टिस आता है जो टेस्टिस के अंदर में है, वासा इफ्रेंसिया जो टेस्टिस को छोड़ रहा है, एपिडिडाइमिस जो टेस्टिस को छोड़ चुका है, वास डिफरेंशिया जो एब्डोमिनल कैविटी से होकर गुजर रहा है। सेमिनिफेरस ट्यूबुल की बात करें तो टेस्टिस वाली खुलती है आगे वास इफ्रेंसिया में, रेटे टेस्टिस से होते हुए, मतलब रेटे टेस्टिस के बाद वास इफ्रेंसिया। वास इफ्रेंसिया टेस्टिस को छोड़ दिया है या कहना चाहिए छोड़ रहा है तो अच्छा होता। एपिडिडाइमिस की बात करें तो उसमें आ जाता है, लोकेटेड ऑन द कहां है भाई, तो पीछे वाले सरफेस पे है टेस्टिस के। एपिडिडाइमिस के बाद चीज क्या आती है, वास डिफरेंस, और आगे जाकर वो एब्डोमिनल कैविटी में जाता है और वहीं यूरिनरी ब्लैडर के पास लूप बनाता है, सेमिनल वेजाइकल के साथ होते हुए वो यूरेथ्रा में आ जाता है, इजैकुलेटरी डक्ट बन जाता है। ये स्पर्म को स्टोर करने का काम करता है और बाकी बाहर की तरफ स्पर्म आ जाता है, यूरेथ्रा और यूरिनरी ब्लैडर से आ जाता है और बाकी पेनिस से होते हुए यूरेथ्रल मीटस की तरफ बाहर आ जाता है। अभी इसी की बात कर रहे थे हम लोग। ये जितने भी तुम देख रहे हो ये पार्ट, ये रेड वाला जो पार्ट देख रहे हो, इसमें ही वो ब्लड वेसल्स मौजूद हैं। अभी बोला गया था ना कि सेमिनिफेरस ट्यूबुल के बाहर वाले जगह को हम इंटरस्टिशियल स्पेस बोलते हैं, वहां पे इंटरस्टिशियल सेल हैं, लेडिग सेल्स वगैरह हैं, तो ये वही जगह है। लेबलिंग इजी है, कोई दिक्कत इसमें होगा नहीं। अंदर में कई सारे स्पर्म यहाँ पे बन रहे हैं और बाकी स्पर्मेटोगोनिया तुम जान ही रहे हो, मेल जर्म सेल्स को बनाने वाला, सर्टोली सेल जो कि न्यूट्रिशन देने का काम कर रही है, ये वाली चीज। पेनिस की बात अगर करें तो पेनिस ही मेल एक्सटर्नल जेनिटेलिया होता है। पेनिस किस चीज का बना है? स्पेशल इरेक्टाइल टिश्यू का बना है जिसका नाम होता है कॉर्पस स्पोंजियोसम और corpus cavernosa. That helps in the erection of penis, क्योंकि पेनिस में कोई बोन नहीं होता फिर भी वो इरेक्शन होता है due to presence of erectile tissue, corpus spongiosum और कॉर्पस कैवर्नोसा, ताकि इंसेमिनेशन हो पाए। अगर पेनिस लूज होगा तो वो वेजाइनल ट्रैक्ट में इंसेमिनेट नहीं कर पाएगा, मींस इजेकुलेट वहां पे नहीं हो पाएगा फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट में। जो पेनिस का बाहर वाला एंड होता है उसको हम ग्लैंस पेनिस के नाम से जानते हैं और उसके ऊपर में एक स्किन की कवरिंग होती है जिसे हम फोर स्किन बोलते हैं। मेल के पास एसेसरी ग्लैंड में कौन आएगा? एसेसरी डक्ट में तो देख लिया हमने, rete testis, vas efferentia, epididymis, vas deferentia, ये सब चीजें देख लिया हमने। अब एसेसरी ग्लैंड में क्या आते हैं? सेमिनल वेजाइकल जो कि पेयर में होता है। यहां से निकलते क्या है? यहां से सेमाइनल प्लाज्मा निकलता है सेमाइनल वेजाइकल से, जिसमें फ्रक्टोज है, प्रोस्टाग्लैंडीन है, कैल्शियम है, बहुत सारी चीजें होती हैं मौजूद। एक प्रोस्टेट होता है और बाकी पेयर में होते हैं बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, जिन्हें कॉपर्स ग्लैंड का भी नाम बोला जाता है।
आपस में सारे मिल जाते हैं और सब मिलकर सेमिनल प्लाज्मा बन जाते हैं, जिसको सीमेन बोला जाता है। बात यहां पे आती है, जब सब मिलाकर दिए तो नाम सिर्फ सेमिनल प्लाज्मा ही क्यों, इसको हम क्यों नहीं नाम दे सकते प्रोस्टेट प्लाज्मा, बल्बोयूरेथ्रल प्लाज्मा? क्योंकि सबसे ज्यादा सिक्रीशन जो है, सबसे ज्यादा जो अपना सब कुछ जिसने दिया है वो दिया है सेमिनल वेजाइकल में। 60% जो सीमेन का हिस्सा है वो होकर गुजरा है, वो कहां से आया है? सेमिनल वेजाइकल से ही आया है। सेमिनल प्लाज्मा में फ्रक्टोज बहुत है, मेल बॉडी में ही मिलती है सिर्फ फ्रक्टोज। कैल्शियम और कुछ खास तरह के एंजाइम्स यहां पे मौजूद होते हैं। जो बल्बोयूरेथ्रल का ग्लैंड का सिक्रेशन होता है वो पेनिस के लुब्रिकेशन में जो है वो मदद करता है। सिम पेनिस के अंदर के लुब्रिकेशन की बात चल रही है, in the lubrication of the penis, ताकि अंदर की जो भी यूरिन से चीजें आई है ना, तो जो एसिडिक नेचर का हो जाता है और स्पर्म उसमें आएगा तो मर जाएगा, तो वो काम करता है बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड, ताकि वहां पे चीजें मेंटेन रहें। बात समझ में आ गई? ये डायग्राम भी सबको समझ में आ ही रहा है। ओके, तो इसी के साथ हमारा Male Reproductive system यहां पे हमारा खत्म होता है। इसके क्वेश्चंस करेंगे Unacademy के स्पेशल Class में। ओके, तो पढ़ो तो एक दीवाने की तरह, क्योंकि तुम्हें दुनिया का सबसे बेहतरीन डॉक्टर बनना है।